हापुड़ से सटे धीरखेड़ा के हालात इन दिनों बेहद खराब हैं, जो प्रदेश की इकोनॉमी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है तो वहीं रोजगार के अवसर भी उपलब्ध कराता है। उस क्षेत्र के हालात इन दिनों दयनीय स्थिति में हैं, जहां पानी भरा होने की वजह से लोगों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो रही है। धीरखेड़ा सरकार को हर वर्ष करोड़ों रुपए का राजस्व देने के बाद भी अपनी बुनियादी सुविधाओं से वंचित है और उद्यमियों को काफ़ी परेशानियों का सामना करने के साथ साथ अपनी फैक्ट्री को चलाना पड़ रहा है। पानी निकासी के लिए नाली और पक्की सड़क न होने की वजह से उद्यमी हर रोज परेशान होते हैं। बरसात के समय तो ये स्थिति और भी ज़्यादा खराब हो जाती है। सड़कें तालाब का रूप ले लेती हैं। ऐसा लगता है कि मानो धीरखेड़ा जलमग्न हो गया हो। धीरखेड़ा इंडस्ट्रियल एरिया में भारी बारिश की वजह से काफ़ी पानी भरा हुआ है। सड़कों पर काफ़ी गहरे गड्ढे होने की वजह से आने जाने वाले उद्यमियों, फैक्ट्री के कर्मचारियों, पैदल चलने वाले और माल लाने ले जाने वाले वाहनों को फैक्ट्री परिसर तक पहुंचने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। सड़कों की इस बदहाल स्थिति की वजह से हर रोज दुर्घटनाएं भी हो रही हैं। धीरखेड़ा इंडस्ट्रियल एरिया की बदहाल सड़कों के कारण कोई भी कमर्शियल वाहन इंडस्ट्रियल एरिया में आने के लिए तैयार नहीं है, जिसकी वजह से उद्यमियों को हर रोज आर्थिक संकट का सामना करना पड़ रहा है। इसके कारण उनके व्यवसाय पर भी असर पड़ रहा है। हापुड़ जिले के लगभग 60 वर्ष पुराने इस इंडस्ट्रियल एरिया ने सरकार को अभी तक कई करोड़ रुपए का राजस्व दिया है, लेकिन इसके बावजूद भी इंडस्ट्रियल एरिया बदहाली के आंसू बहा रहा है। उद्यमियों का कहना है कि यदि सरकार यहां के लिए इसी प्रकार उदासीन रही तो जल्द ही इस इंडस्ट्रियल एरिया में स्थापित सभी उद्योग बंदी की कगार पर पहुंच जाएंगे। उद्यमियों ने समस्या के समाधान की मांग की है।